आज हम बनाएंगे Janmashtami Special हलवाई स्टाइल में lacchedar lauki ki barfi, वो भी बिना मावे के। इसे बनाना एकदम इजी है और इसका टेस्ट बहुत ही माउथ वाटरिंग है। तो चलिए जल्दी से रेसिपी स्टार्ट करते हैं।
नमस्कार, Poojas Kitchen में आप सबका स्वागत है। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। साथ ही वीडियो के नीचे कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आपको मेरी वीडियो कैसी लगी और लाइक के बटन को ज़रूर क्लिक करें। तो चलिए आज की रेसिपी स्टार्ट करते हैं।
यहाँ मैंने एक किलो घिया लिया है, इसे मैंने अच्छे से धो के पोंछ लिया है। अब इसे हम छिल लेंगे। घिए को मैंने अच्छे से छिल लिया है, देखिए छिलर बिन से। इसके सारे छिलके मैंने निकाल लिए हैं। ये देखिए मैंने सारे छिलके निकाल लिए हैं घिए के। अब इसको मैं बीच से काट लेती हूँ और बीच से काटने के बाद जो इसके अंदर बीज है उसे मैं निकाल लेती हूँ, क्योंकि जो हम घिए की मिठाई बनाएंगे उसमें हम इसे यूज़ नहीं करेंगे। इसमें हम इस इसको हम क्या करेंगे कि आप अगर घिया चने की दाल बनाते हैं या घिया आलू बनाते हैं आप उसमें भी यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि जो घिया होता है बहुत ही पौष्टिक होता है, इसे आप फेंके नहीं। ये मैंने सारा काट के जो है अलग कर दिया है, ये देखिए। अब इसे मैं कद्दूकस की हेल्प से सबको अच्छे से कद्दूकस कर लेती हूँ। ये सारा घिया मैंने कद्दूकस कर लिया है। अब इसका मैं एक साफ कपड़े से, कॉटन के कपड़े से इसको छान लेती हूँ। इसके अंदर जो एक्स्ट्रा पानी है, इसका जो एक्स्ट्रा पानी है मैंने अच्छे से निचोड़ लिया है। अगर हम इसको बिना निचोड़े बनाएंगे तो जो हमारी बर्फ़ी बनाने के वक्त हमें जो है बहुत सारा पानी सुखाना पड़ेगा और इससे क्या है हमारा गैस भी बहुत ज़्यादा लगेगा और मतलब टाइम तो हमारा खर्च होगा ही होगा और मतलब आ, समय की भी बर्बादी होगी। तो इसे हमने क्या किया है, अच्छे से निचोड़ लिया है। इस पानी को भी हम यूज़ कर सकते हैं, या तो आप इसे सब्जी में डाल दीजिए या तो आप इसे पानी को पी लीजिए, क्योंकि ये पानी भी बहुत ज़्यादा पौष्टिक होता है।
ये देखिए, ऐसे मैंने सारे कद्दूकस करके जो रखा था घिया, इसको अच्छे से देखिए सुखा लिया है। ये देखिए, हाँ जी, अब मैंने सारा जो है जितना भी ये घिया है इसे मैंने सबका पूरा रस निकाल लिया है। ये देखिए, और इस पानी को हम यूज़ कर लेंगे। यहाँ मैंने कढ़ाई गरम करके इसमें मैंने दो टेबलस्पून घी डाला है, इसे गरम कर लिया है। अब मैंने जो घिया कद्दूकस करके रखा था इसे हम अच्छे से फ्राई कर लेंगे। दो से तीन मिनट मैंने इसे अच्छे से फ्राई किया है। और मैंने इसको ढक्कन लगा के सिर्फ दो से तीन मिनट तक इसे मैंने पकाया है। दो से तीन मिनट में ही मेरी जो घिया है वो अच्छे से पक गई है। ये देखिए, और इसमें जो अगर इसमें पानी होता तो प्रॉब्लम हो जाती, इसलिए इसे पानी नहीं था तो ये सूखा है। अब इसमें मैंने एक कप दूध डाला है। हमें पानी का जो है यूज़ बिल्कुल नहीं करना है इसमें। अब हमें इस दूध को अच्छे से पकाना है। इसमें ढक्कन लगा देते हैं। ये देखिए, दूध हमारा सूख गया है। ये आधी कप आधी कप मैंने चीनी डाल दी है। आप चाहे तो ज़्यादा चीनी भी डाल सकते हैं, आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालें। अगर आप ज़्यादा मीठा खाते हैं तो आप थोड़ा ज़्यादा डाल दीजिए। मैंने थोड़ा कम ही डाला है। और इसको मैंने आ, पीसा नहीं है। अगर आप पिसी हुई चीनी डाल सकते हैं तो आप पिसी हुई डाल दीजिए, मैंने तो इसे डायरेक्ट ही डाला है। अब इसमें देखिए आप थोड़ा सा पानी हो गया है, इस पानी को हमें अच्छे से सुखाना है। अब मैंने ये कटे हुए बादाम और काजू डाल दिए हैं। अगर आपके घर में dry fruits नहीं हैं तो आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। आधी छोटी चम्मच मैंने इलायची पाउडर डाला है। इलायची से इससे इसमें बहुत अच्छा फ्लेवर आता है। इसे आपको चलाते रहना है।
आधा कप इसमें मैंने नारियल का बुरादा डाला है। इससे क्या होता है, नारियल का बुरादा डालने से ये होता है कि अगर आप इसे पंद्रह दिन तक भी एयर टाइट कंटेनर में रखेंगे तो ये ख़राब नहीं होगा और टेस्ट तो ऑब्वियसली अच्छा टेस्ट है, ये टेस्टी होगा। एक कप मैंने मिल्क पाउडर यूज़ किया है। इससे क्या है, जो हमारी बर्फ़ी है बिल्कुल हलवाई जैसी टेस्ट आएगा। अगर आपके घर में नारियल का बुरादा भी नहीं है तो आप उसे भी स्किप कर सकते हैं, ऐसा नहीं है ज़रूरी आपको नारियल का बुरादा डालना ही है, लेकिन यह है कि अगर आपको ज़्यादा टाइम तक रखना है तो इसलिए आप उसे ज़रूर डालें। अब इन सब चीज़ों को आप अच्छे से इसमें मिक्स करें। तीन से चार ड्रॉप मैंने यहाँ पर फूड कलर यूज़ किया है। इससे थोड़ा देखने में हमारी बर्फ़ी ज़्यादा अच्छी और टेस्टी लगेगी। वैसे ऐसा कुछ है नहीं कि मतलब कलर से आपका टेस्ट में कोई फ़र्क आता है। अगर आप चाहें तो कलर ना डालें, अगर आप नहीं यूज़ करना चाहते हैं। ये मैं मार्केट स्टाइल में बना रही थी तो इसलिए मैंने इसमें कलर डाला है और मैंने इसमें थोड़ा सा घी और डाला है जिससे कि हमारा जो डो है जो हम बना रहे हैं ये नीचे चिपके ना और अच्छे से हमें इसे पकाना है। अब इसे हमें तब तक अच्छे से पकाना है जब तक ये बिल्कुल अच्छे से बिल्कुल थिक ना हो जाए और ये कढ़ाई ना छोड़ दे। ये देखिए, अब इसने हमारी कढ़ाई छोड़ दी है, अच्छे से पक चुका है। अब हम गैस बंद कर देंगे। अब ये मैंने ट्रे जो यूज़ करी है, हलवाई वाली ट्रे यूज़ करी है। अगर आपके पास नहीं है तो आप थाली यूज़ कर सकते हैं और उसमें ऐसे ही घी को पूरे उसमें लगा सकते हैं। इसे मैंने अच्छे से लगा दिया है और जो मेरा वो था घी का, इसे मैंने इसके अंदर डाल के फैला दिया है। आप अपने हिसाब से इसकी थिकनेस रख सकते हैं। अगर आपको ज़्यादा मोटी चाहिए तो इसे कम उसमें फैलाएं और मतलब अगर इक्वल चाहिए तो मैंने तो इसे पूरे में फैलाया है। इसे पूरे बराबर करके ऐसे अच्छे से फैलाया है। अब इसमें मैंने गार्निशिंग के लिए dry fruits डाले हैं। ऊपर से पहले मैंने इसमें बादाम डाले हैं और उसके बाद मैंने इसमें काजू डाले हैं। अब मैंने स्पैचुला की हेल्प से इसे इसमें सेट कर दिया है और अब इसे मैंने दो घंटे के लिए फ्रिज में रख दिया है। अगर आप चाहें फ्रिज में नहीं रखना चाहते तो बाहर भी रख सकते हैं।
दो घंटे हो गए हैं, मेरी बर्फ़ी अच्छे से सेट हो चुकी है। अब इसे मैं कट कर देती हूँ और इसकी जो कटिंग है, इसकी शेप है, वो आप अपने पसंद की दे सकते हैं। आपको जैसी शेप पसंद है आप वैसी शेप दीजिए। मैं आपको एक बर्फ़ी का पीस निकाल के देख दिखाती हूँ। ये देखिए, बर्फ़ी जो है मेरी परफेक्ट जमी है। ये देखिए इसकी थिकनेस कितनी है। और आप यकीन मानेंगे ये जितनी देखने में अच्छी लग रही है खाने में भी उतनी ही टेस्टी है। और आप इसे घर में ज़रूर ट्राई करें, अपने बच्चों के लिए भी बनाएं, बड़ों को भी खिलाएं और यकीन मानिए वो आपकी ज़रूर तारीफ़ करेंगे। और अगर आपको मेरी घी की बर्फ़ी की रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ मेरे चैनल में लाइक के बटन को क्लिक करें और सब्सक्राइब करें। साथ ही वीडियो में कमेंट करके ज़रूर बताएं आपको मेरी वीडियो कैसी लगी। Thank you.
Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.